दोस्तों ये LG का इनिमेटर मोडल AC है दोस्तों कोई भी AC हो चाहिए करियर का हो LG का हो या किसी भी कमपनी का AC हो आप मोडल नमबर से उसका टनेज कैसे निकाल पाएंगे आज का वीडियो यही बनने वाला है कि अगर मसीन को उपर मोडल नमबर दिया हुआ है तो उससे आप ट लिखाता हूं और बताता हूं कि आपको टन कैसे निकालना है मोडल नमबर से दोस्तों ये मेरे सामने मोडल नमबर है ये LG का ही है यहां पर आप देख सकते हैं या पी LG लिखा हुआ है और यहां पर आप देख पा रहे हैं कि यहां AB UK 36 GM 3 Ti लिखा हुआ है T1 है ये मोडल नम अगर आपको तर्न निकालना तो इसमें दो-तीन चीज आप को जानना बहुत जरुबरी तो आब मॉडल नॉम्मर से टन निकाल पाएं गए यह जहां बहुत सब्सक्राइब स्क्झार्Siया बहुत सारे टेकनिसीचन को मालूम है और बहुत सारे के लिए अब दोस्तों अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले दोस्तों यांपे आप देख पा रहे हैं ब्रूट यह पॉइंट में दिया दोस्तों ए 410 गैस Was The दोस्तों इन्वेटर मॉडलो ओ नॉन इन्वेटर मॉडलों यह फ्रें निकालने का अब्सक्राइब दगे को सबसे पहले ब्रू जाना ज़रूरी है मौडल नम्मर से टन निकाल पाएंगे जैसे 12,000 B2 बराबर 1 टन होता है 24,000 B2 बराबर 2 टन होता है B2 में 1000, 2000 के डिफरेंट आता है ऐसा नहीं है कि 11,000 B2 हो तो 1 टन नहीं होगा वो 1 टन माना जाएगा अगर 22,000 B2 हो तो 2 टन नहीं माना जाएगा उसको भी दो टन माना जाता है तो B2 1000-2000 आगे पीछे होता रहता है उससे कोई बड़ी बात नहीं है अगर वही B2 आपका 2000-3000-4000 डिफरेंट है तो वह फिर टन में थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा दोस्तो तो यह जो आप माडल नमर देख रहे हैं और B2 में आपको बता रहा हूँ 12,000-2000 बढ़बर 1 टन होता है और 24,000-BO2 टन होता है 36,000-BO2 बढ़बर 3 टन होता है ऐसे ही आप B2 बढ़ाते जाएगे आपका टन बढ़ता जाएगा यह मैं माडल नमर से बता रहा हूँ आप कोई भी बड़ा से बड़ा चोटा चोटा यूनिट आप देखेंगे उसमें model number लिखा रहता है और model number के साथ ऐसा अंक जरूर लिखा रहेगा model number के साथ इस type का आगे पीछे English का sub दोगा बीच में यह आपको 36, 35, 46, 48 ऐसा कुछ जरूर बना रहेगा तो सबसे पहले आपको यही चीज पकड़ना है यह चीज आप पकड़ेंगे और बीटीव से कल्कुलेट करेंगे तो आपका टन निकल जाएगा जैसे कि यहाँ पे 36 बना हुआ है अब बारे 1000 बीटीव पराबर वन टन होता है तो बारे तियां 36 यह जो 36 बना हुआ है दोस्तों यह 36 बीटीव है कि यह 36,000 बीटीव है जब बारे तियां 36 आप करेंगे तो यह 12,000 बीटीव पराबर जो वन टन होता है तो ऐसे ही बारे तियां 36 यह जानी 36,000 बीटीव पराबर तीन टन तो दोस्तों यह 3 टन का यूनिट है जैसे यहाँ पे कुछ बीटीव लिखा भी है 34,100 तो बारे तिय इसका आगे पिछे होता रहता है मैं पहले ही बोला बीटीव में थोड़ा आगे पिछे होता है तो दोस्तों यहाँ पे अगर फोटी एट लिखा रहता तो यह 4 टन का हो जाता है 24,000 बीटीव ऐसे यह बारे से जो मल्टी करते रहेंगे और जितना भी अगर यहाँ पे आ ग यहाँ आगर बीटीव प्राबर आधा टन हो रहा है तो टोस्तों जायेगा 67,000 बीटीव रहेंगा फिर भी ऐसे तन ही माना जाएगा दोस्तो तो ऐसे आप मोटल नमा निकाल सकते हैं सावा टन का इसे निकाले दोस्तो यह भी सावा टन का भी एसी आता है आप पौना टन का भी एसी आता है देखे होंगे आप पौना टन का इसी वान टन से भी कम होता है तो उसका भी B2 अगर 12,000 B2 है तो वो हो जाएगा 9,000 B2 हो जाएगा 10,000 B2 हो जाएगा दोस्तो तो वैसे आप 5 टन का निकाल सकते हैं लेकिन सबसे इंपर्टेंड चीज यही है यह जो मॉडल नमर है यह आपको मॉडल नमर आपको मालूम होना चाहिए यह मॉडल नमर यहाँ पर कई बार 37 हो जाएगा 37 हो जाएगा 38 हो जाएगा तो आपको 3 टन ही मना जाएगा इसमें भी थोड़ा 2-4 अंक आगे पीछे होता रहता है तो दोस्तों एक कोई सोचने वाली बात नहीं है कि यह ब्यच्टी एक हजर तो जार आगे पीछे हो गया चाहिए मॉडल नमर में यह जो अंक है ओव आगे पीछे दो अंक आगे पीछे हो गया तो दोस्तों यह सब चलता रहता है आप ऐसे टन निकाल सकते हैं दौस्तों य एसी ओ चाहे लजी का हो डाइकिंग का हो या कोई भी एसी ओ इन्वेटर एसी ओ नॉन इन्वेटर एसी ओ आप ऐसे मॉडल नंबर से आप टन को निकाल सकते हैं